बच्चों, आज हम सुनेंगे घमंडी कद्दू की कहानी। कद्दू यानी कि पंपकिन। एक समय की बात है, एक प्याज का खेत था। वहाँ बहुत सारे प्याज मिलजुल के रहा करते थे। उस प्याज के खेत में एक कद्दू भी था। पहले वो कद्दू छोटा सा था, तब वो भी सारे प्याज के साथ मिलजुल के खुशी खुशी रहा करता था। लेकिन जैसे जैसे समय बीतता गया वैसे वैसे कद्दू मोटा और बड़ा होता गया। जब वो कद्दू बहुत विशाल और मोटा हो गया, तब उसे अपने ऊपर घमंड होने लगा। उसे लगने लगा कि सारे प्याज तो मुझसे छोटे हैं, अब मैं सब पे अपना हुक्म चलाऊँगा और इस खेत में राजा बनके राज करूँगा। एक दिन कद्दू को शरारत सूझी। उसने सोचा, क्यों ना मैं इन छोटे प्याजों को परेशान करने के लिए खेत का सारा पानी खुद ही पी जाता हूँ। और फिर उस कद्दू ने खेत का सारा पानी पी लिया। बेचारे छोटे प्याज प्यासे ही रह गए। इस तरह उन छोटे प्याज को सताने में कद्दू को बड़ा मजा आता। वो अक्सर ही सारा पानी पी जाया करता। अब उन छोटे प्याज को आदत सी हो गई थी कम पानी पी के रहने की। धीरे धीरे ऐसे ही वक्त गुजरता गया। एक साल वहाँ बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ी और गर्मी में खेत का सारा पानी सूख गया। अब उस घमंडी कद्दू की प्यास के मारे जान सूखने लगी। घमंडी कद्दू का सारा घमंड चूर चूर हो गया। उसे कुछ नहीं समझ में आ रहा था कि अब उसे क्या करना चाहिए। अब उसे अपनी गलती पे पछतावा होने लगा। उसे एहसास हुआ कि उसने प्याज को प्यासा रख के कितनी बड़ी गलती की है।
हार मान के उसने प्याज से मदद मांगी। तब उस प्याज ने नसीहत देते हुए कहा कि आज तुम अपने घमंड के कारण ही इस मुसीबत के समय अकेले हो। और इस तरह Ghamandi kadoo का नाश हो गया। तो बच्चों, इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि हमें कभी घमंड नहीं करना चाहिए। घमंड करने वालों का हाल हमेशा इस Ghamandi kadoo की तरह ही हो जाता है।